Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Intellect Design Arena की ओर से मार्च क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में कंपनी की ओर से 3.5 रुपीज पर इक्विटी शेयर का फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया है, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो हम लोग चलते हैं गाइस कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। गाइस पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर्स की बात की जाए तो कंपनी के जो नंबर्स है अगर देखा जाए तो मिलियंस में दिए गए, लेफ्ट में स्टैंड अलोन, राइट में कंसोलिडेटेड। और गाइस पहले कंसोलिडेटेड इनकम को कवर करेंगे। कंसोलिडेटेड को इनकम है 630.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 654 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 626.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 513 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 538 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 512 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में देखिए एक्सपेंस बहुत कम हुआ है। यहाँ पे देखा जाए तो एक्सपेंसेस में डाउन है, इनकम में इंक्रीज है लेकिन एक्सपेंस डिक्रीज किया, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस भी देखिएगा तो इंक्रीज हुआ, जबकि इनकम में क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन था। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 122.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 115.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 123.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है लेकिन ईयर ऑन ईयर में डिक्रीज किया है, वो भी इसलिए क्योंकि कंपनी को एक्सेप्शनल जो एसोसिएट्स है से उसमें कंपनी को 49 लैक्स का गेन हुआ, जबकि 23 मार्च में 88 लैक्स का गेन हुआ था। इसी कारण से प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का 73 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 84.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 91 करोड़ का। Quarter on quarter year on year में वापस से फॉल हुआ। रीजन क्या है? टैक्स, जो कि 49 करोड़ का पे करना पड़ा है। Quarter on quarter year on year में बहुत ज़्यादा पे करना पड़ा है। EPS 5.15 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में फॉल हुआ है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा है तो कंसोलिडेटेड में प्रॉफिट बहुत ज़्यादा फॉल हो रही है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर के इनकम में भी डाउन है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इनकम है 2565.4 करोड़ का, 23 में 2282.5 करोड़ का। इनकम में तो इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 2106.9 करोड़ का और 23 में 1920.7 करोड़ का। एक्सपेंस में भी कंपनी का इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 461 करोड़ का, 23 में 363.3 करोड़ का, जो कि इंक्रीज किया है, लेकिन नेट प्रॉफिट 322.7 करोड़ का और 23 में 268.5 करोड़ का, जो कि इंक्रीज किया है, जो कि ये देख सकते हैं 23 से इंक्रीज किया और EPS 22.85 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड जितना ज़्यादा फॉल है उतना ही फाइनेंशियल ईयर एंडेड में इंक्रीज किया है। फाइनेंशियल ईयर एंडेड की स्टैंडअलोन को कवर करें, इनकम में 443.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 445.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 422 करोड़ का इनकम है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। एक्सपेंस 380.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 374 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 356.6 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा, इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के भी एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा और प्रॉफिट में डाउन है।
ऑपरेटिंग प्रॉफिट 63.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 71.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 65.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का 28 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 48.6 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 39.9 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। ईपीएस 1.99 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल गाइस कंपनी का रिजल्ट देखा जाए तो बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया है, जिसको मार्केट निगेटिव मिलेगा और कल के दिन इसके शेयर्स में फॉल देखने को मिल सकती है, क्योंकि कंपनी का रिजल्ट बहुत ज़्यादा वीक पेश हुआ और रिजल्ट मार्केट क्लोज होने के बाद आया है। शेयर की बात करें 1024.8 रुपीज़ पे क्लोज किया, 1.6% का ऑलरेडी कंपनी क्रैश किया और कल के दिन भी चांसेस गाइस की क्रैश कर सकता है। तो वन वीक में थ्री परसेंट का लॉस मिल चुका है, वन थ्री मंथ में टू पॉइंट फोर परसेंट का प्रॉफिट और सिक्स मंथ में फिफ्टी फोर परसेंट की प्रॉफिट है। तो गाइस कंपनी जो है अब यहाँ से वापस एक सपोर्ट लेने लेती हुई नजर आ सकती है, इसलिए अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं गाइस तो वेट एंड वॉच कीजिए। अगर आप प्रॉफिट में हैं तो गाइस अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप प्रॉफिट बुक करके निकलिए और फिर कुछ टाइम बाद इसके सपोर्ट लेने दीजिए, उसके बाद आप इसे फिर से एंट्री कर सकते हैं। इसका जो एंट्री प्राइस होना चाहिए गाइस अराउंड 980 के आसपास इसके एंट्री प्राइस होने चाहिए, सॉरी इसका जो एंट्री प्राइस है नाइन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास इसका एंट्री प्राइस होना चाहिए। यहाँ से आप एंट्री कीजिए और वापस से फिर एग्जिट कीजिए। इस तरह से आप लोग गाइस यहाँ से ले सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो को ही प्लान करते हैं, अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.